औल इंडिया मोटर ट्रांसपोर्ट के प्रतिनिधियों के द्वारा दो जन्वरी को यानि कल देर रात में एक बड़ा फैसर लिया गया और जितने भी ट्रक एसूसेशन और जो भी हर्ताल पे गये थे वो हर्ताल से वापस आ गये क्योंकि इस मामले पर कल देर रात तक केंद्रे ग्रिम अंतराले में केंद्रे ग्रिस अचिव के साथ एक महत्पून बैठक हुई उसके बाद ट्रक एसोसिसन की बात करें या औल इंडिया एसोसिसन की बात करें उन लोगे ने फैसर लिया कि इस हर्ताल से वो वापस आएंगे अब जिसके बाद आज के मार्केट में अब उसका असर भी देखने को मिल रहा है क्योंकि हर्ताल वापस ले लिया गया है और हर्त लेकर काफी अफवाय मार्केट में हुई और जिसके चलते यह हर्ताल के एक नौमत आई और इंडिया में इस हर्ताल को लागू करने का एक फर्वान जारी किया गया था तो इस मामले में जो सबसे नयाय सहीता बन गया है तो भारती नयाय सहीता क्या है और किस तरह से इस मामले में जो बदला हुए है उसको समझना बहुत जरूरी है तो भारती नयाय सहीता जो नया वाला जो कानून है जो नाम बदला है उसी के अंदर अंतरगत जो धारा एक सो चे है उसको लेकर कुछ जो को दस की सजा और उसके बात रुपिया आप जुरूँता है ठोके अभाटीक को एक थाओ ओक्रावनिये लोग पहुंचे तो उन्हें गया कि आसा कोई सजाने का प्रावधानı नहीं ही इसा जुरूँतान मावलन है क्योंकि इस मामले पर जो सजा होती है वो कौर्ड फैसला करता है और फैसला कोट उस मामले पर निर्वर करता है कि वो कितना अधिक्तम सजा करेगा या नहीं करेगा या कितना सजा करना है वो कोट के अधीन होता है और अभी तक कानून लागू भी नहीं हुआ है क्योंकि इस मामले पर हमारे सुतर बताते हैं कि 26 जैमारी के पह गई है इस मामले में सापतोर पेकेंद्रिक ग्रिहमंत्राले के द्वारा भी बताये गया और इसके साथ ही इस मामले में एसुसिसन के द्वारा भी सापतोर पे बताये गया कि यह अफवाग कैसे उड़ी है और इसके साथ ही किस तरह से इस मसले का समाधार निकाला गया है लेक अभी भी इस धारा को समझने के लिए जो एक अस्वंजस की स्थिती बनी हुई है जल्दी इस मामले का भी खात्मा कर दिया जाएगा विडियो जनलिस मनुन सिंग के साथ शंकरानन निउस 18 दिल्ले